दोस्तो आज हम बनाने वाले हैं सोलर की मदद से खाना तो चलिए सबसे पहले हमको एक सोलर को धूप में रखना होगा यानि कि सूरी की गर्मी में रखना होगा और उस सोलर के नीचे खाना को रखना होगा जिसको हमें पकाना है तो चलिए सबसे पहले हम खाना को रख देते ह उसके बाद सोलर और उसके बाद धूप में रख देते हैं चलिए देखते हैं क्या हमारा खाना पक सकता है यहां पर तयार हो गई है यह थोड़ी सी थी और पानी जाए कहीं दोस्तों सोलर एनर्जी के मदद से हमारी खाना बन चुकी है